अस्सलाम वालेकुम viewers, my name is Shahriar Cheema, I am the managing director of Makaan Solutions. बहुत से मेम्बरान की तरफ से जो है वो सवाल किया जाता है कि capital smart city में एजुकेशन की कौन सी फैसिलिटीज़ जो है वो अवेलेबल है और उनकी भी डेवलपमेंट का जो है वो क्या स्टेटस है। अब अगर हम बात करें capital smart city में एजुकेशन फैसिलिटीज़ की, तो 2019 में जो है वो capital smart city की मैनेजमेंट ने स्मार्ट स्टेम स्कूल के नाम से जो है वो एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक बी में, जो कि 10 कनाल का प्रोजेक्ट था, जिसमें ग्राउंड प्लस फाइव फ्लोर की जो है वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की गई थी। ये जो प्रोजेक्ट है टू ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में जो है वो कंप्लीट कर दिया गया था और अभी ये हंड्रेड परसेंट जो है वो ऑपरेशनल है। क्लासेस जो है वो वहाँ पे स्टार्ट हो गई हैं, नर्सरी से लेके जो है वो मैट्रिक तक जो है वो क्लासेस वहाँ पे पढ़ाई जा रही हैं। उसके बिल्कुल करीब ही ब्लॉक ए में जो है वो स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ भी जो है वो उन बच्चों के लिए जो है वो दी गई हैं। अब अगर हम बात करें कॉलेज की, तो capital smart city की मैनेजमेंट ने 2022 में जो है वो स्मार्ट स्टेम कॉलेज के नाम से जो है वो एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया था overseas prime block ए में, जिसमें बॉयज़ कॉलेज और गर्ल्स कॉलेज की जो है वो कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की गई थी। अगर हम आज की डेट में बात करें कि 26 ऑफ अप्रैल 2024 में जो है वो तीन फ्लोर्स की जो है वो construction for the boys and for the girls campus जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। इंशाल्लाह इन the mid of 2025 ये प्रोजेक्ट जो है वो कंप्लीट कर दिया जाएगा और 2025 के मिड में जो है वो क्लासेस जो है वो स्टार्ट कर दी जाएंगी in the smart STEM college for the boys and for the girls. अब अगर हम बात करें यूनिवर्सिटीज़ की, तो capital smart city की मैनेजमेंट ने आज की डेट में तीन यूनिवर्सिटीज़ की जो है वो अनाउंसमेंट ऑलरेडी जो है वो की हुई है, जो कि within the premises of capital smart city है। नंबर वन पे न्यू टेक यूनिवर्सिटी, जिसका कैंपस जो है वो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड केनाल्स पे जो है वो मुश्तमिल होगा और जिसका एकेडमिक ब्लॉक जो है वो ऑलरेडी जो है वो जिसके ऊपर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी गई है। ये बहुत बड़ी यूनिवर्सिटीज़ होगी जिसमें टेक्निकल इंजीनियरिंग की जो है वो ट्रेनिंग जो है वो नौजवानों को जो है वो दी जाएगी। अब अगर हम बात करें सेकंड यूनिवर्सिटी की, तो सेकंड यूनिवर्सिटी है Namal university, national university of modern languages. इसका जो कैंपस है वो अराउंड 300 केनाल्स पे जो है वो मुश्तमिल होगा और capital smart city की मैनेजमेंट ने by the end of 2023 land जो है वो नमल यूनिवर्सिटी के नाम पे जो है वो ट्रांसफ़र कर दी थी। अब उनका जो है वो डिज़ाइनिंग का प्रोसेस जो है वो चल रहा है और इंशाल्लाह मिड ऑफ 2024 जो है वो कंस्ट्रक्शन साइट पे जो है वो स्टार्ट कर देंगे। अब अगर हम बात करें थर्ड यूनिवर्सिटी की, तो that is national defence university. ये आर्मी की जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट तरीन जो है वो यूनिवर्सिटी है और इसका 500 केनाल्स पे जो है वो कैंपस capital smart city में जो है वो प्लान है और इंशाल्लाह by the end of 2024 इस पे भी जो है वो कंस्ट्रक्शन जो है वो स्टार्ट कर दी जाएगी। इन तीन यूनिवर्सिटीज़ के अलावा capital smart city की मैनेजमेंट जी की यूनिवर्सिटी को भी जो है वो ऑन बोर्ड लेने की जो है वो कोशिश करी है। जैसे कि आप जानते हैं कि जी की यूनिवर्सिटी पाकिस्तान की जो है वो एक टॉप क्लास की जो है वो यूनिवर्सिटी है। गुलाम इसहाक खान इंस्टीट्यूट जो है वो वाहिद कैंपस उनका जो है वो स्वाबी में जो है वो लोकेटेड है और मैनेजमेंट जो है वो काफ़ी इस चीज़ पे वर्किंग करी है कि जी की यूनिवर्सिटी का जो मेन कैंपस है वो इस्लामाबाद में capital smart city की साइड पे जो है वो बनाया जाए। इसके अलावा capital smart city की मैनेजमेंट एक चीज़ पे बहुत वर्किंग करी है, that is the training of the teachers. हमारे पाकिस्तान में जो टीचर्स हैं वो they are highly qualified, but लेकिन उनके पास जो है वो कोई स्पेशली जो है वो ट्रेनिंग नहीं है रिगार्डिंग the teaching.
इसके लिए जो टीचर्स हायर की गई capital smart city की स्कूल्स एंड यूनिवर्सिटीज़ के लिए, उनकी जो है वो ऑलरेडी ट्रेनिंग जो है वो स्टार्ट कर दी गई है और इन्हीं ट्रेन टीचर्स को जो है वो capital smart city के मैनेजमेंट जो है वो ट्रेन करके जो है वो हायर करेगी for the smart STEM school and for the smart STEM colleges. So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city में बुकिंग या इंस्टॉलमेंट्स के रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं and do visit our website W W W dot Makaan Solutions dot com. अगली वीडियो तक शारिज़ चीमा को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।